दोस्तों, आपने अक्सर सोशल मीडिया पर मीम्स और वीडियोस देखे होंगे जिसमें shubman gill का नाम sara tendulkar से जोड़ दिया जाता है कि ये दोनों रिलेशनशिप में हैं। अब कई बार इन दोनों का नाम एक साथ ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा होता है तो कई बार ट्रोल। हालांकि इन दोनों ने कभी भी सामने से इस बात को क्लियर नहीं किया कि इन अटकलों में कितनी सच्चाई है और कितना झूठ। अब सवाल उठता है कि क्या ये सच में एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में हैं या ये सब मिलकर हमको बेवकूफ बना रहे हैं। दोस्तों आइए जानते हैं इस पूरे मामले को आज की इस वीडियो में।
Are you dating Sara?
इसी साल वैलेंटाइन डे को shubman gill ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर एक पोस्ट शेयर की जिसमें वो लंदन के एक रेस्टोरेंट में अकेले बैठे दिख रहे हैं। अब आप कहोगे इसमें क्या खास बात है, तो दोस्तों शायद आप नहीं जानते कि इसी रेस्टोरेंट की पोस्ट sara tendulkar ने ठीक दो साल पहले अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर पोस्ट की थी। अभी दोनों की पोस्ट को अगर हम कंपेयर करें तो दोनों ही सेम रेस्टोरेंट में गए हैं। इनके बैकग्राउंड में जो लोग बैठे हैं वो भी सेम है। shubman gill का जो हेयर स्टाइल है वो भी पुराना है, जिससे ये सब क्लियर हो जाता है कि ये दोनों सेम रेस्टोरेंट पर एक दूसरे के साथ ठीक दो साल पहले डेट पर गए थे, जिसके पिक shubman gill ने अब इस वैलेंटाइन डे पर ये कैप्शन डालकर शेयर की है, what is day it again. इतना ही नहीं दोस्तों, पिछले साल जब पंजाबी एक्ट्रेस सोनम बाजवा ने एक इंटरव्यू के दौरान shubman gill से पूछा कि वह सचमुच sara tendulkar के साथ Relationship में है या नहीं, तो दोस्तों Shubman ने अपने जवाब में कहा not be.
ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ specially. Are you dating Sara?
अब दोस्तों आप ही सोचिए कि ऐसा जवाब हुआ।
Maybe.
इस जवाब से तो यही क्लियर होता है कि ये दोनों रिलेशनशिप में हैं। इसी साल जनवरी में न्यूजीलैंड के साथ एक ओ डी आई मैच के दौरान जब shubman gill बाउंड्री रोप पर फील्डिंग कर रहे होते हैं तो अचानक से स्टेडियम में बैठी ऑडियंस shubman gill को ये कहकर टीज करने लगती है कि हमारी भाभी कैसी हो, सारा भाभी जैसी हो। और उस टाइम विराट कोहली भी फील्ड पर होते हैं, जो ऑडियंस की इस चैंट पर चीकी स्माइल करके ऑडियंस का हौसला और बढ़ा देते हैं, जिससे हमें ये पता चलता है कि इन दोनों में कुछ तो जरूर है। अब दोस्तों आप इसी वीडियो को देखिए जिसमें shubman gill टीम के साथ बस में बैठे हैं, जिस दौरान कुछ फैंस शुभमन को अप्रोच करते हैं और बार बार ये बात उनसे कहते हैं कि सचिन का ख्याल रखना, जिस पर स्माइल करते हुए शुभमन डोर क्लोज कर देते हैं।
हेलो, सचिन का ध्यान सर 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 सचिन का ध्यान रखना।
अब दोस्तों आखिर में आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि सच क्या है, तो दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही कहा, इन दोनों ने कभी भी सामने से इस बात को क्लियर नहीं किया है, बल्कि इन रूमर्स को और ज्यादा फैलाने का काम किया है। पर क्यों? तो दोस्तों इसका सीधा सा जवाब है कि हर कोई लाइमलाइट में रहना चाहता है, जिसके बारे में जितने ज्यादा रूमर्स फैलेंगे वो उतना ही ज्यादा और फेमस होगा। खैर दोस्तों आपका इस सब पर क्या कहना है नीचे कमेंट सेक्शन पर लिखकर जरूर बताएं। मिलते हैं दोस्तों इसी तरह की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।